हेलो दोस्तों, जय माता दी, राधे राधे। कैसे हैं आप सब? आज इस वीडियो में हम आपके साथ शेयर करने वाले हैं निर्जला एकादशी की सरल पूजा विधि। फ्रेंड्स, निर्जला एकादशी साल भर की सबसे बड़ी एकादशी मानी जाती है और सबसे कठिन एकादशी भी मानी जाती है। निर्जला एकादशी ज्येष्ठ माह के शुक्ल पक्ष में पड़ती है। फ्रेंड्स, निर्जला एकादशी का व्रत करने से पूरे साल की जितनी भी एकादशी होती है ना, पूरे साल में सारी एकादशी का पुण्य प्राप्त होता है, मतलब सारी एकादशी का फल मिलता है। अगर आप पूरे साल भर व्रत नहीं करते हैं, कोई भी एकादशी का व्रत नहीं कर सकते हैं या करते हैं, तो एक निर्जला एकादशी का व्रत करने से पूरे साल भर की एकादशी का हमें लाभ मिल जाता है। फ्रेंड्स, निर्जला एकादशी वाले दिन दान पुण्य करने का भी बहुत ज़्यादा महत्व होता है। इस दिन जो है ना, जल से भरा घड़ा दान किया जाता है। तो फ्रेंड्स चलिए देखते हैं निर्जला एकादशी की सरल पूजा विधि। तो फ्रेंड्स देखिए, यहाँ पे हमने एक चौकी बिछा ली है। चौकी पे हम पीले रंग का वस्त्र बिछा लेंगे। चौकी हमें ऐसे बिछानी है कि जब हम पूजा करें तो हमारा मुख उत्तर या पूरब की तरफ हो। फ्रेंड्स, अगर आपके घर का मंदिर बड़ा है, इतना स्पेस है कि आप आराम से बैठ के पूजा कर सकते हैं, वहाँ पे भगवान विष्णु की प्रतिमा रख सकते हैं, भगवान गणेश की, या फिर मतलब घड़ा वगैरह आराम से रख सकते हैं, तो आप उस पूजा को मंदिर में भी कर सकते हैं। नहीं तो आप इस तरीके से चौकी बिछा के वहाँ पे ज़मीन पे आराम से बैठ के भी पूजा कर सकते हैं तसल्ली से। फ्रेंड्स देखिए, यहाँ पे हमने तिल जो है ना थोड़े थोड़े ले लिए हैं, बिछा दिए हैं चौकी पे। यहाँ पे चावल का इस्तेमाल नहीं होता, जैसे कि सभी को पता है एकादशी के व्रत में चावल का यूज नहीं किया जाता, तो यहाँ पे हम तिल का यूज करेंगे। यहाँ पे देखिए तिल हमने बिछा लिए थे। यहाँ पे हमने भगवान विष्णु की प्रतिमा जो है ना रख ली है चौकी पे। यहाँ पे हमने भगवान गणेश जी की भी स्थापना कर दी है। तो देखिए यहाँ पे हमने चौकी पे विराजमान कर दिए हैं भगवान। अब हम यहाँ पे घड़ा कर रखेंगे। तो देखिए ये घड़ा ना हमें जल से भरना है और जल से भरने के बाद इसमें कुछ दाने चीनी के डालने हैं। चीनी हमें बहुत सारी नहीं डालनी, बाकी की चीनी हमें दान करनी है, बस कुछ दाने चीनी के डालने हैं। एक तरीके से ना इस दिन शरबत का दान किया जाता है, तो हम थोड़ा सा चीनी इसमें डाल देंगे, ठीक है। चावल का इस्तेमाल नहीं होता इसलिए चावल नहीं डालने, तिल नहीं डालने, खाली चीनी डालनी है, ठीक है, एक दो दाने। इसके बाद हमें इस पे स्वास्तिक बनाना है, कंठ पे मोली बांधनी है। उसके बाद हमें कोई भी ऋतुफल रख देना है, आम, खरबूजा वगैरह हम रख सकते हैं। चाहे तो आप एक कटोरी चीनी की भर के वो भी इस घड़े के ऊपर रख सकते हैं, ठीक है। यहाँ पे अब हम सबसे पहले लगा लेंगे दीपक। दीपक जब हमने जला लिया है, एक जल से भरा हुआ थोड़ा छोटा सा हमने लोटा भी रख लिया है, इससे हम अब पूजा करेंगे। तो देखिए सबसे पहले हमें कराना है स्नान। तो छींटों का मतलब भाव का स्नान करा रहे हैं हम यहाँ पे भगवान विष्णु को, भगवान गणेश को। स्नान कराने के बाद अब हम जो है ना वस्त्र स्वरूप जनेऊ वगैरह चढ़ाएंगे। तो यहाँ पे देखिए अगर आपको जनेऊ मिल जाते हैं तो आप जरूर जनेऊ जो है ना भगवान गणेश के लिए, भगवान विष्णु के लिए जरूर लेके आए, नहीं तो आप मोली स्वरूप वस्त्र पहना सकते हैं। देखिए यहाँ पे मोली लेके मोली को तोड़ के इस तरीके से वस्त्र के रूप में चढ़ा सकते हैं। और अगर आपके पास जनेऊ है तो आप जनेऊ भी जरूर चढ़ाएं, ठीक है। जनेऊ भी वस्त्र ही होते हैं, तो वस्त्र का रूप ही होते हैं, मतलब वस्त्र ही होते हैं जनेऊ। तो यहाँ पे हम जनेऊ चढ़ा देंगे, ठीक है, भगवान विष्णु को और भगवान गणेश को।
जनेऊ चढ़ाने के बाद हम तिलक आदि वगैरह करेंगे। तो तिलक हम देखिए चंदन का करेंगे, ठीक है। तो भगवान विष्णु को मतलब पीले रंग का चंदन अगर आपको मिल जाता है तो पीले रंग के चंदन से तिलक करिए, वरना लाल रंग का चंदन भी आता है, सफ़ेद चंदन भी आता है, चंदन कई प्रकार के आते हैं कलर में, तो आपको जो भी चंदन मिल जाए आप कर सकते हैं। तो यहाँ पे मेरे पास पीले रंग का चंदन था, तो यहाँ पे मैं सूखा चंदन है, देखिए गीला चंदन भी आजकल मिल जाता है आसानी से, तो यहाँ पे सूखा चंदन है, यहाँ पे मैं चंदन लगा लूँगी। तो चंदन का तिलक हम कर लेंगे, ठीक है। इसके बाद हम घड़े पे भी करेंगे। तो घड़े को भी हमें देखिए उसी तरीके से पूजना है जैसे हम भगवान को पूजते हैं, ठीक है। जैसे कि हमने वस्त्र स्वरूप घड़े के कंठ पे जो है ना मोली बांधी है, और जैसे भगवान को घड़ा मतलब चढ़ाया है मोली स्वरूप, इसी तरीके से हमने घड़े को पहले ही चढ़ा दिया था, तो घड़े पे हमने इसीलिए नहीं चढ़ाया है, ठीक है। तो यहाँ पे हम तिल भी चढ़ा देंगे थोड़े थोड़े, तो तिल ही चढ़ाने हैं आपको, यहाँ चावल नहीं चढ़ाने हैं। अब हम भगवान को फूल अर्पित करेंगे। तो आपको फूल, पीले रंग के फूल बहुत ही आसानी से हमें मिल जाते हैं मार्केट में। गेंदे के फूल तो हर जगह मिल जाते हैं, बस गुलाब वगैरह के फूल थोड़ा सा मुश्किल से मिलते हैं, लेकिन पीले रंग के गेंदे के फूल हर मार्केट में हर जगह मिल जाते हैं आसानी से। तो हम फूल चढ़ा देंगे और सभी को फूल चढ़ाएंगे, भगवान गणेश को, भगवान विष्णु को, जो हमने दीपक जलाया है वहाँ पे भी फूल चढ़ाएंगे, जो हमने घड़ा रखा है वहाँ पे भी फूल चढ़ाएंगे। तो हमें हर जगह फूल चढ़ाने हैं। तो देखिए फूल आदि वगैरह चढ़ाने के बाद हमको भोग लगाना है। तो भोग में ना इस निर्जला एकादशी वाले दिन जो है ना अन्न का भोग नहीं लगाया जाता, इस चीज़ का हमें ध्यान रखना है। जैसे बहुत सारे लोग सोचते हैं कि सूजी का हलवा बना लें या फिर बूंदी के लड्डू ले आएँ या फिर बर्फ़ी ले आएँ बाहर से, इस तरीके का मतलब अन्न का भोग हमें नहीं लगाना चाहिए निर्जला एकादशी वाले दिन। हम जैसे चीनी का भोग लगा सकते हैं। यहाँ पे मैंने गणेश भगवान को चीनी का भोग लगा दिया, इसमें मैंने तुलसी दल नहीं रखा है भगवान गणेश के भोग में। बाकी मैंने दूसरी जगह रखा रखा है भगवान विष्णु के लिए, उसमें मैंने एक पत्ता तुलसी का डाल दिया है, तुलसी दल। अब हम साथ ही में इसके बाद हम तुलसी भी अलग से चढ़ाएंगे। तो यहाँ पे देखिए मैंने मेवे का प्रसाद भी ले लिया है। आप अगर नहीं तो आप खाली चीनी भी चढ़ा सकते हैं मीठे में। इसको हमें दान करना होता है, जो हमने चीनी ली है ना इसको हमें दान करना होता है, तो इतनी लें कि आप किसी को आराम से दान कर सकें, ठीक है। तो दान करने लायक ही लें आप चीनी वगैरह। यहाँ पे देखिए हमने भगवान को तुलसी दल भी चढ़ा दिया है भगवान विष्णु को, क्योंकि विष्णु भगवान जो है ना बिना तुलसी दल के भोग ग्रहण नहीं करते हैं, तो तुलसी इन्हें जरूर चढ़ाएं, ठीक है। और लेकिन तुलसी को आपको ना एक दिन पहले ही जो है ना तोड़ लेना है, एकादशी वाले दिन नहीं तोड़ना। तुलसी को एक दिन पहले ही हमें निकाल के रख लेना है फ्रिज में, ठंडी जगह पे, ऐसी जगह पे रख लें जो मुरझाए ना। इसके बाद जो भी फल, ऋतु फल वगैरह हो आप भोग में चढ़ा सकते हैं। हम ये आप दान भी कर सकते हैं। देखिए जो हमने घड़े पे रखा है उसको तो हमें दान करना ही है, उस फल को तो, और साथ ही में चीनी दान करनी है। और देखिए दक्षिणा भी हमें चढ़ानी है, तो दक्षिणा में आप ग्यारह रुपये, इक्कीस रुपये, इक्यावन रुपये जो भी हम पे बन पड़े हम दक्षिणा इस पे ज़रूर रखें। दक्षिणा रखने से क्या होता है कि हमारी जो पूजा में छोटी मोटी जो कमियां रह जाती है ना, दक्षिणा उसकी पूर्ति कर देती है, तो दक्षिणा भी हमें ज़रूर रखनी है।
इसके बाद जो है ना हम एक बांस का पंखा लेंगे। फ्रेंड्स, गर्मियाँ बहुत ज़्यादा है, गर्मी इस टाइम पे इतनी ज़्यादा होती है ना, प्रकोप गर्मी का बहुत ज़्यादा है, तो इस समय ना आपको इसके साथ में एक पंखा, बांस का पंखा आप ले लें, उसको दान करें। तो अभी मैं ना रखना भूल गई थी यहाँ पे, बाद में मुझे ध्यान आया था तो मैंने रख लिया था। तो यहाँ पे मैं कथा सुनने की तैयारी कर रही थी, तो यहाँ पे हमने तिल ले लिए हैं देखिए। तो अभी मैं इसको स्किप कर देती हूँ थोड़ा सा, क्योंकि मुझे इस समय ध्यान नहीं रहा था कि पंखा भी रखना है। पंखा पास ही में रखा था लेकिन फिर भी मुझे ध्यान नहीं रहा, तो वो भी मैं कथा सुनने के बाद मैंने रख लिया था। तो यहाँ पे हम निर्जला एकादशी की कथा सुनेंगे। तो देखिए, कथा के बिना ना ये पूजा बिल्कुल अधूरी है। निर्जला एकादशी की पूजा करने के बाद चाहे आपने व्रत रखा हो या ना रखा हो, आप बिना व्रत करे भी अगर इस पूजा को कर रहे हैं ना तो निर्जला एकादशी की कथा जरूर सुने। तो यहाँ पे सीधे हाथ में हमें थोड़े से तिल के दाने रखने हैं और एक फूल रखना है और निर्जला एकादशी की कथा सुननी है। पास में जल का एक बर्तन रख के, जैसे कि मैंने छोटी सी एक लुटिया चढ़ा दी है भगवान को, वहीं पर पास में ही रख लिया जल। और हमें कथा सुनने के बाद निर्जला एकादशी की वहीं पे ही फूल और जो हमने तिल लिए थे ना हाथ में, हम उसको वहीं भगवान के चरणों में चढ़ा देंगे। इसके निर्जला एकादशी की कथा सुनने के बाद हमें जो है ना आरती करनी है। तो देखिए यहाँ पे, यहाँ पंखा जैसे मैंने बताया था आपको, मैंने पंखा भी यहाँ पे रख दिया है बाद में, लेकिन ये पंखा आपको पहले ही चढ़ाना है। जैसे कि जब मैंने फ्रूट्स वगैरह चढ़ाए थे, भोग वगैरह चढ़ाया था, उसके बाद ये पंखा भी चढ़ा दें। यहाँ पे हम सबसे पहले गणेश जी की आरती कर लेंगे, भगवान विष्णु की आरती कर लेंगे। तो यहाँ आरती वगैरह करने के बाद, इसके बाद जो पूजा में हमारी कमियां रही हैं या भूल चूक में कोई छोटी मोटी कोई गलती हो गई है हमसे जाने अनजाने में, जो हमको नहीं पता होता, उसके लिए क्षमा याचना करते हुए प्रार्थना करें भगवान से। और फ्रेंड्स, पूजा करने के बाद जब तक ये दिया जले हमें कुछ नहीं छेड़ना यहाँ से। दिया जैसे ही शांत हो जाए, जो हमने पूजा स्थल पे दिया लगाया है वो जैसे ही शांत हो, उसके बाद हमें ये घड़ा, जो जल से हमने घड़ा भर के रखा है और दक्षिणा रखी है, उसके ऊपर फल रखा है, उसको हमें दान करना है। साथ ही में जो हमने चीनी का बर्तन लिया है उसको भी दान करना है और जो पंखा लिया है उसको भी दान करना है। तो ये सामग्री हमको दान करनी है। ये दान हमें तभी करनी है तब दिया शांत हो जाए। और इस चौकी को ऐसे ही लगा रहना है, शाम को फिर इसी चौकी पे दिया बाती करनी है, ठीक है। अगर आप व्रत करते हैं तब भी, नहीं करते तब भी, ठीक है। और इसके बाद ना हमें आ, ये जो भी फ्रूट्स वगैरह रखे हैं, हम इसको अलग से जो फ्रूट्स रखे हैं चाहे तो आप दान कर सकते हैं, वरना आप इसको घर में प्रसाद के तौर पे ले सकते हैं, जैसे कि हमने जो भगवान गणेश को चढ़ाए हैं वो। फ्रेंड्स, अगर आप व्रत नहीं कर सकते, निर्जला एकादशी का व्रत नहीं कर पाते, तो आप जो है ना आधे दिन का व्रत करके इस पूजा को करें। उसके बाद घड़ा दान करके, जल से जो भरा घड़ा है ना उसको दान करने के बाद जल ग्रहण कर सकते हैं। क्योंकि बहुत सारी महिलाएं तो पूरा दिन व्रत रह लेती हैं, लेकिन कुछ महिलाएं नहीं रह पाती, तो वो इस तरीके से कर सकती हैं।
फ्रेंड्स, ये एकादशी साल की सबसे बड़ी एकादशी मानी जाती है और जितने भी व्रत होते हैं ना साल भर के, ये एक एकादशी का व्रत रखने से हम पूरी साल भर की एकादशी का लाभ उठा सकते हैं। निर्जला एकादशी का व्रत काफ़ी कठिन माना जाता है क्योंकि इसमें अन्न जल कुछ भी ग्रहण नहीं किया जाता। अगर आप व्रत नहीं भी कर रहे तो जब तक आप पूजा करते हैं कम से कम तब तक तो बिना पानी पिए रह सकते हैं और इसके बाद आप पूजा कर लें। आप जल से भरा घड़ा जो है ना दान करने के बाद जल ग्रहण कर सकते हैं। फ्रेंड्स, इससे हमें सभी पापों से मुक्ति मिलती है और साथ ही में श्री हरि विष्णु भगवान की कृपा प्राप्त होती है। तो फ्रेंड्स, आज की वीडियो में इतना ही। मैं मिलती हूँ आपसे अगली वीडियो में ऐसी ही अच्छी सी एक और वीडियो के साथ। जब तक के लिए जय माता दी, राधे राधे।